Good morning and welcome everyone. दोस्तों स्वागत है आपका इसके daily news vlog में। आज की डेट है nineteen of November and day है सैटरडे। वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाइए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसी शानदार इन्फॉर्मेशन से भरपूर कंटेंट मिलते रहे। So let's start the news with headlines. दोस्तों आज की पहली हेडलाइन है कि बहुत सारे पोस्ट मध्य प्रदेश में गवर्नमेंट के पास अभी खाली हैं। सो गवर्नमेंट का कहना है कि अगले तीन सालों में वो सारे पद भर दिए जाएंगे, बट एज पर 73% आरक्षण। इसको हम डिटेल में देखेंगे। और दूसरी खबर है भोपाल नगर निगम महापौर का ये कहना है कि बहुत सारे खर्चे ऐसे हैं भोपाल नगर निगम में जो बेफालतू के हो रहे हैं। सो आइए अब हम देखते हैं पूरी न्यूज़ डिटेल में। हमारे प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी का कहना है कि जो देश टेररिस्ट की फंडिंग में हेल्प कर रहे हैं उन पर जुर्माना लगना चाहिए। बेसिकली दो दिन से न्यू दिल्ली में एक कॉन्फ्रेंस चल रही है जहां पर हम ऐसे विवादों को मोदी जी उठा रहे हैं जो टेररिस्ट से रिलेटेड हैं, और उनका ये कहना है कि टेररिज्म फंडिंग को हम स्ट्रांगली देखेंगे और इसके लिए हम स्ट्रांग एक्शन भी आगे चल करके लेंगे। दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ है और उसके एक दिन पहले ही ये खबर आनी चालू हो गई है कि जो मेज़बान देश कतर है उस पर आरोप लगाया जा रहा है कि वो कई टीमों को पैसा दे रहा है ताकि वो उससे हार जाए। सो मतलब देखा जाए तो खेल के पहले ही खेल होना शुरू हो चुका है। और फीफा काफ़ी, आप जानते हैं, फुटबॉल का बहुत बड़ा खेल प्रतियोगिता मानी जाती है और उसमें कई सारे देश पार्टिसिपेट करते हैं। सो लेट्स सी ये ये आरोप कितना सही है कितना गलत है, इस पर तो हमें बाद में ही पता चलेगा। ओम प्रकाश सकलेचा जो मध्य प्रदेश के लघु लघु एवं सूक्ष्म उद्योग के मंत्री हैं, उनसे सवाल पूछा गया जब कि आपने वादा किया था कि साल में लगभग ढाई लाख लोगों को रोजगार देंगे, उस वादे का क्या हुआ? सो उनका ये कहना है कि अगर आप चाय वाला, ऑटो वाला, इन सब वालों को आप मिला लो तो आपने हमने 20 लाख लोगों को रोजगार दिया है, चाहे तो आप ऑडिट करा लें। अब प्रॉब्लम ये हो रही है कि इन लोगों की आपस में जो मंत्रीगण हैं, इन लोगों की आपस में चर्चाएं नहीं हो पा रही, जो कि देखा जाए तो नियम के हिसाब से हर दो तीन महीने में इन लोगों को बैठना चाहिए, आपस में चर्चा करना चाहिए। तो दोस्तों ऐसा ही होता है जब उद्योग मंत्री और एमएसएमई के लघु उद्योग मंत्री की आपस में बैठक ना हो। सो मैं उम्मीद करता हूं और मैं इस वीडियो के माध्यम से उनको ये कहना चाहता हूं कि भाई आपस में बैठो, पहले बातें कर लो और फिर लोगों के सामने आप प्रूफ रखो। तो वहीं हमारे मुख्यमंत्री मामा जी इस समय गुजरात चुनाव में गए हुए हैं, तो वहाँ पर उन्होंने एक बयान दिया है कि जो मोदी जी हैं वो एक कल्प वृक्ष की तरह हैं, जो केजरीवाल है वो एक बबूल का पेड़ है और जो राहुल गांधी हैं वो खरपतवार की तरह हैं। सो भाई अब चुनाव चालू हो ही चुके हैं गुजरात में, तो हमें ऐसी ऐसी बयानबाजी सुनने को मिलना जायज़ है। अब देखते हैं कि कांग्रेस की तरफ से और आपकी तरफ से आगे चलकर इस पर क्या रिस्पॉन्स आएगा।
तो पुरुषों की प्रताड़ना भी भारत देश में बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और इसकी एक हेल्पलाइन नंबर है जहां पर जब इन्होंने कॉल किया तो जहां पर अगर हम देखा जाए तो औसतन एक दिन में 725 के आसपास कॉल ट्रेस किए जाते हैं। कई सारे कॉल, कई सारे यहाँ पर हेल्पलाइन में शिकायतें आई हैं, लगभग एक साल में ढाई लाख के आसपास शिकायतें आई हैं। और पुरुषों का ये कहना है कि हमारी जो वाइफें हैं, उनकी जो वाइफें हैं वो उन्हें सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा परेशान करती हैं, बदनाम करती हैं और कई तरह के उनको आरोप भी लगाए हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ महिलाएं ही प्रताड़ित हो रही हैं, पुरुष भी प्रताड़ित हो रहे हैं। सो भाई अब इसमें हम क्या कह सकते हैं, बिल्कुल जाहिर सी बात है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि जेंडर, अगर अगर हम सिर्फ बोलेंगे कि सिर्फ महिला प्रताड़ित होती तो ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन में आ जाएगा। तो जाहिर सी बात है सही इंसान यहाँ भी हैं, सही इंसान वहाँ भी हैं, और गलत इंसान यहाँ भी हैं और गलत इंसान वहाँ भी हैं। मध्य प्रदेश में सांची एक स्थान है, हम सभी जानते हैं, वहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मेला लगने जा रहा है और सांची महोत्सव इसे हम कहते हैं। 26 और 27 नवंबर को ये मेला यहाँ पर लगने जा रहा है, जिसे दुनिया भर में जो बौद्ध धर्म को फॉलो करते हैं वो लोग यहाँ आएंगे और अपने अपने धार्मिक जो भी उनके प्रोग्राम हैं उनको करेंगे। और यहाँ पर उनको जो बौद्ध के भगवान बुद्ध के शिष्य सारिपुत्र की अस्थियों का उनको दर्शन करने को भी मिलेगा। असम गुवाहाटी के जज का ये कहना है कि भाई फिल्मों में भी हमने ऐसा नहीं देखा, बिना परमिशन के आप तलाशी नहीं ले सकते तो घर में बुलडोजर कैसे चला सकते हैं। गुवाहाटी की ये बात है दोस्तों, वहाँ पर एक आदमी के घर पर घर ढहाने का जब मामला आया, क्योंकि जाहिर सी बात है बुलडोज़र कहीं ना कहीं एक सिंबल बनता जा रहा है भाजपा का, taken as a action, right. So UP में आपने देखा होगा, आमतौर पर सुना सुना होगा कि भाई बुलडोज़र चला दिया योगी जी ने, लेकिन आसाम में जब ये करने की कोशिश की गई तो जज एकदम से थोड़ा सा बिफर पड़े और उनका ये कहना है कि ये गलत है। अब भाई देखिए, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस तो होने ही चाहिए, जाहिर सी बात है, और अगर आप अपनी मनमर्जी करेंगे तब तो ये बिल्कुल गलत है। हाँ, एक इस एक्शन अगर लिया गया है जो कि सही तरीके से है तो उसको भी मैं जायज़ मानता हूँ। अब इसमें आगे क्या होगा ये तो कोर्ट और एडमिनिस्ट्रेशन के बीच की बात है। बंसल ग्रुप जो कि मध्य प्रदेश का काफ़ी बड़ा बिजनेस ग्रुप है, उसके 28 ठिकानों पर आईटी ने, इनकम टैक्स ने छापा मारा है और 6 जगह सर्वे भी किया है। और एक बात और यहाँ पर कही देखी जा रही है कि इनके अलग-अलग जब ठिकानों में छापा मारा गया तो कई सारी नकदी भी बरामद हुई। जैसे बंसल हॉस्पिटल के पास एक कार से इनको कई लिफाफों में लगभग 15 लाख रुपए कैश भी मिले हैं। छापामार दल है, इसने क्या किया था, अपनी गाड़ियों में रिंग सेरेमनी का स्टिकर लगा के रखा था, यानी एकदम प्रॉपर फिल्मों की तरह ये लोग आए और उन्होंने छापा मारा। तो अगर आप इनकम टैक्स की चोरी करेंगे तो ये सर, सरकार है, ये आपको बच ये सरकार है, ये आपको छोड़ेगी नहीं, इसका हमें ध्यान रखना पड़ेगा। और इस बार धान की फसल ओवरऑल देखा जाए तो इंडिया में बहुत अच्छी हुई है। मध्य प्रदेश और राजस्थान के साथ चौदह अन्य प्रदेशों में औसतन से ज़्यादा इस बार खेती हुई है। सो बहुत बढ़िया, सभी किसान भाइयों को बहुत बहुत बधाई हो। सभी लोगों को प्रॉपर एमएसपी के तहत रेट मिल जाए, सभी घर में खुशहाली है। Tara Sitara की टीम की तरफ से मैं आपको ये कामनाएं बिल्कुल भेजता हूँ। सो महापौर मालती राय जी को महापौर बने हुए सौ दिन पूरे हो चुके हैं और इसका एक थोड़ा सा एक एनालिसिस किया गया तो उनका ये कहना है कि जनता का ये कहना है कि उतना काम अभी नहीं हो रहा है। तो मालती राय जी का कहना है कि जनता सहयोग नहीं कर रही है, इसलिए हम काम नहीं कर पा रहे हैं और निगम के फालतू खर्चे भी काफ़ी ज़्यादा हैं। सो भाई मालती राय जी, महापौर आप हैं, आपके पास कुछ पावर्स होंगे, आप उन पावर्स को यूज़ करिए। ऐसे एक्सक्यूजेस देने के लिए हमने आपको महापौर नहीं बनाया था। आप काम करें, आप जनता से प्रॉपर टैक्स लें और उस टैक्स वाले पैसे को जनता के कामों में लगाएं। क्योंकि हमने भी ये देखा है, भोपाल की अगर मैं बात करूं तो जब स्वच्छता सर्वेक्षण चल रहा था तब तो घर घर कचरा उठ रहा था, लेकिन जब स्वच्छता सर्वेक्षण बंद हो गया तो कई जगह कचरे आज भी वैसे पड़े मिलते हैं। अगर आपकी कॉलोनी में ऐसा कचरा पड़ा मिल रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो मध्य प्रदेश में लगभग जिन विभागों में 66 परसेंट से ज़्यादा पद खाली हैं वहाँ वो सारे पद तीन साल में भर दिए जाएंगे, लेकिन 76 आरक्षण के बाद। तो मध्य प्रदेश में जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे मामा जी का कहना है कि कौन माई का लाल आरक्षण बंद करेगा, उसी आरक्षण को आगे रख करके ये पद यहाँ पर ये लोग भरे भरेंगे। और जहाँ एक से पचास पद तक पद खाली हैं उन पर एक बार में ही भर्ती निकाली जाएगी। तो एक बार में ही सारी भर्ती निकाल के सारा ख़त्म कर देंगे। और जहां इक्यावन से लेकर के 500 पद खाली हैं तो वहां पर दो चरणों में ये प्रॉपर भर्ती ये लोग करेंगे। सो भर्ती जो है मध्य प्रदेश में अगर आप देखें तो इनका एक जो प्रॉपर बोर्ड है, जिसे हम व्यावसायिक परीक्षा मंडल के नाम से पहले जानते थे, व्यापम घोटाला हुआ, नाम बदल गया, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पीईबी किया गया, वो भी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड का भी नाम बदल कर गया, मध्य प्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड अब ये लोग नाम रख रहे हैं। सो मेरे को एक चीज़ समझ में नहीं आती है कि आप सबसे पहला विभाग का नाम आप क्यों बदल रहे हैं, ताकि लोग भूल जाएं, व्यापम घोटाला भूल जाएं, पर वो स्क्वायर तो आज भी व्यापम स्क्वायर के नाम से ही पहचाना जाता है। अगर आप भोपाल से हैं तो आप समझ सकते हैं मैं कौन से चौराहे की बात कर रहा हूँ। मेरा बस ये कहना है कि जैसे ही चुनाव के समय आता है तभी इन लोगों को रोजगार की इतनी ज़्यादा याद क्यों आती है? भाई इतने साल आपने वो काम क्यों नहीं किया? ऐसा तो है नहीं कि एक ही महीने में या एक ही साल में इतने सारे पद खाली हो गए होंगे, पद तो काफ़ी समय से खाली रहे होंगे, लेकिन चुनावी साल में ही इनको इतनी सारे याद याद क्यों आती है? सो हमें ये बात सरकार से डायरेक्टली पूछनी चाहिए कि चुनाव के समय में क्यों याद आ रही भाई?
और अगर भर्ती कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप जल्दी भर्ती करें। और फिर भी मेरे को उम्मीद तो नहीं है बहुत ज़्यादा, बट उम्मीद करते हैं कि कभी ना कभी हमारा मध्य प्रदेश भी सुधरेगा इन सब मामलों में, लोगों को रोजगार मिलेगा। और ये जो लघु उद्योग मंत्री हैं और ये जो मंत्री उद्योग मंत्री हैं आपस में बैठ करके बातचीत करेंगे ताकि जो भी बैलेंस हो वो दोनों मंत्रियों के बीच में हो और जनता का भी बैलेंस बना रहे। उम्मीद करते हैं आप हमारे चैनल का भी बैलेंस बना के रखेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को दबा करके लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और अपना प्यार यहीं बना के रखिए। So with this, thank you so much, नमस्ते।